हेलो फिंट्स, आज की वीडियो में हम लोग डीटियल में डिसकस करेंगे modern history का एक बहुत ही important topic जिसका नाम है First Anglo-Messor War जो 1766 से start होकर 1769 तक चली सबसे पहले हम समझेंगे कि First Anglo-Messor War क्यों हुआ देखो, आपने दिखा था कि 1764 के Battle of Buxer के बाद Bengal पर British East India Company का control हो चुका था इसके अलबा मदरास में भी British East India Company के settlements थे जो की Carnatic region का part था Carnatic का नवाब, Wallajah जो है वो British East India Company का वफाधार था उसे तो British East India Company नहीं Carnatic का नवाब बनवाया था तो कह सकते हैं कि British East India Company के मदरास में forts और settlements सुरक्षित थे उस समय यानि 1764 के आसपास जो बड़े किंग्डम से वो थे मैसूर, हैदरबाद के निजाम और मराधा एंपायर British East India Company चाहती थी कि वो अपनी बेंगॉल और मदरास की territories को आपस में connect कर दे बट बेंगॉल और कानेटिक के बीच में पढ़ता था Northern सरकार्स Northern सरकार की territory मिलके बनी है पांच territories से शिकाकोल, राजमुंद्री, एललोर, कॉंड़ापली और गुंटूर और Northern सरकार के उपर कंट्रोल था हैदरबाद के निजाम का बट हैदरबाद के निजाम सलाबत जंग ने Northern सरकार की territory December 1753 में French East India Company को दे दी थी और वो इसलिए क्योंकि सलाबत जंग को हैदरबाद का निजाम French East India Company ने बनवाय था और ये हमने Second Carnatic War में अलेडी दिखा था बट British East India Company ने 1758 में French East India Company को Northern सरकार से बाहर निकाल दिया तो इन अवे अब Northern सरकार फिर से हैदरबाद निजाम के अंडर में आ गई और अब 1762 में सलाबत जंग के बाद हैदरबाद में अब नए निजाम बना आसफजा 2 जिसे हम निजाम अली खान भी कहते हैं अब British East India Company को Northern सरकार की territories तो चाहिए थी वो हमने देखा कि वो connect करना चाहते थे Bengal और Madras को तो उन्होंने आसफजा 2 को अप्रोच किया उन्होंने कहा आप जितना rent बोलोगे हम उतना rent देंगे बस आप हमें Northern सरकार के rights दे दीजिए आसफजा 2 ने Britishers को rent पर Northern सरकार देने से मना कर दिया ऐसा उसने क्यों किया होगा ऐसा उसने इसलिए क्या क्योंकि आपने देखा था कि Carnatic War के दोरान हैदरबाद और British opposite game में थे तो अपने दुश्मनों को आसफजा 2 Northern सरकास नहीं देना चाहता था आसफजा 2 ने जब बात नहीं मानी तो Robert Clive शाह अलम 2 के पास पहुँचा शाह अलम 2 मुगल एंपरर था और Battle of Boxer में British East India Company से हार भी चुका था तो Robert Clive ने अपना हक जदाते हुए कहा कि शाह अलम भाई हमें किसी भी हाल में Northern सरकास के राइट दिलाई आप अब कोशन ये आता है कि मुगल एंपरर शाह अलम का Northern सरकास से क्या लेना देना है देखो ये भी हमने Second Carnetic War वाली वीडियो में समझा था कि हैदरबाद मुगल एंपरर का पार्ट हुआ करता था और जब औरंग जेब की डेथ होई तो मुगल एंपरर जब वीक होने लगा तो हैदरबाद एक successor state बन गया बट on purpose अभी भी हैदरबाद जो है वो शाह अलम 2 के अंडर में ही था तो रोबर्ट क्लाइब के कहने पर शाह अलम ने एक decree जारी कर दी यानि एक order जारी कर दिया कि Northern सरकार्स के right अब रोबर्ट क्लाइब को दी जा रहे है आप इस situation को इस तरह समझ सकते हो कि Northern सरकार्स जो है वो मुगल एंपार का part था बट हैदरबाद निजाम ने उस पर कबजा कर लिया है और शाह अलम 2 अब ये कह रहे हैं कि भाई मैं तो अब Northern सरकार्स British East India Company को दी रहा हूँ यानि अब मामला आसफजा 2 और British East India Company के बीच है जिसके पास power होगी Northern सरकार्स की इसको एक और example से समझते हैं माल लीजिए मेरी एक कार है जिसको किसी ने हतिया लिया है और मैं किसी दूसरे बंदे को अपनी कार बेज देता हूँ तो अब जिस बंदे ने कार को हतिया है और जिसको मैंने कार बेची है अब वो दोनों आपस में डिसाइड करें कि कार किस के पास रहेगी मेरी तरफ से तो मैंने कार बेज दी है शाह अलम ने जैसे ही डिक्री पास की रोबर्ट क्लाइब ने Northern सरकास को उक्किपाई करना शुरू कर दिया आसफजा 2 को इससे बहुत दिक्कत हुई उसने पहले तो British East India Company को डराया फिर धमकाया और अटेक करने की धमकी भी दी बट आसफजा 2 को खुद अंदर से पता था कि हैदरबाद की इतनी अच्छी हालत नहीं है कि वो अटेक कर सके British East India Company पर तो एक कमजोर राजा क्या करेगा उसने मान लिया कि ठीक है भाई रख लो आप Northern सरकास बट कम से कम हमें किराया तो दे दो तो British East India Company ने 7 लाग रुपे उसे दे दिये और साथ में प्रॉमिस किया कि जब भी निजाम को जरूत होगी British East India Company अपनी फौज लेकर उसके साथ खड़ी हो जाएगी इस तरह British East India Company और हैदरबाद के बीच एक military alliance बन चुका था और हाँ मराठाओं के खिलाफ निजाम ने पहले से ही मैसूर के खिलाफ हाथ में ला रखा था तो इस तरह मराठा, हैदरबाद और British East India Company एक साथ आ गए एक्चुली बात ये थी कि मैसूर की बढ़ती हुई prosperity किसी से देखी नहीं जा रही थी हमने पिछली वीडियो में देखा था कि मैसूर एक inherently rich state था उसके पास fertile lands, ports handicrafts, kolar की gold mines और जंदन की लकडी थी तो ये भी एक कारण मना कि मराठा, हैदरबाद और British East India Company ने मिलकर मैसूर पर attack करने की सूची बट कोडिनेशन में थोड़ी चूक हो गई और 1766 में मराठा ने मैसूर पर attack कर दिया जबकि निजाम और British East India Company अभी attack के लिए prepare ही कर रहे थे तो मराठा जो है वो हैदर अली पर attack करने के लिए आ चुके थे लेकिन हैदर अली ने उनसे बात की हैदर अली ने मराठाओ को कहा कि आप हमारे पास आते हो, हमारे उपर attack करते हो, हमें हराते हो फिर हमारे पैसे लेते हो, हमारी territory लेते हो, दोनों को loot के ले जाते हो, अगर तो मराठाओं के पेश्वा, पेश्वा माधवराओं ने हैदर अली का offer accept कर लिया और लोट गया इस तरह हैदर अली ने मराठाओं को neutralize कर दिया और अब हैदराबाद और British East India Company बचे उसमें भी हैदर अली ने आसफजा 2 के साथ negotiation शुरू कर दी हैदर अली ने कहा कि यार आपके साथ तो बहुत बुरा हुआ British East India Company ने आपकी Northern सरकास को हतिया लिया बट कोई नहीं, जो हुआ सो हुआ, अब एक काम करते हैं, दोनों भाई मिलकर अर्कोट पर हमला कर देते हैं, अर्कोट यानि कारनेटी पर हमला कर देते हैं और वहाँ से जो territories capture करेंगे, वो आपस में बाट लेंगे तो निजाम मान गया, निजाम इस बात से खुश हो गया क्योंकि कारनेटी का नवाब दोनों का common दुश्मन था तो इस तरह नवाब भी game से out हो गया अब British East India Company के लिए दिक्कत खड़ी हो गई क्योंकि British East India Company तो निजाम और मराठाओं को सपोर्ट कर नहीं आई थी और निजाम और मराठा तो अपनी फॉज लेकर निकल गया बच गई सिर्व British East India Company British East India Company ने भी अपनी फॉज को भागने के orders दे दिये बट हैदर अली ने भी भागते हुए इस British East India Company के टूप्स के परखचे उड़ा दिये और अपनी फॉज लेकर मदराज के काफी करीब पहुँच गया British East India Company को साफ दिख गया कि भाई मदराज कैप्चर होने वाला है तो उसने हाथ जोड ली और बोला कि भाई अब बस करो और तब जाकर 1769 में हैदर अली और British East India Company के बीच एक ट्रीटी साइन हुई जिसका नाम है ट्रीटी ओफ मदराज इस तरह 1766 के मराठा एटेक से शुरू हुआ ये वार 1769 में ट्रीटी ओफ मदराज से खतम हो गया इस ट्रीटी की शर्ते ये थी कि दोनों पक्षों ने जितनी भी टेरिट्रीज एक दूसरी की एक्क्वाइर की है उसको लोटाया जाएगा और अगर दोनों में किसी को भी जरुवत होगी तो दूसरा पक्ष जो है उसे मिलिटरी सपोर्ट देगा और साथ ही साथ Prisoners of Wars को भी वापस किया जाएगा एक दूसरे के जो Soldiers कैप्चर कर लिया है उनको वापस करना होगा तो बुकस्तवा चैनल पर History और Indian Polity के बहुत सारी वीडियोज अवेलेबल है आप उनको भी देख सकते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी है तो इसको लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही और वीडियोज को देखने के लिए बुकस्तवा चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ थैंक यू सो मुच फो वाचिंग बुकस्तवा